Hello friends, welcome back to my channel Indian kitchen. तो आज हम बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से हमारा ड्राई fruit shrikhand बनाएंगे। बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो shrikhand बनाने के लिए इस तरह की हमें एक छन्नी ले लेनी है और उसके नीचे एक बर्तन रख लेना है। अब उसके ऊपर हम एक रुमाल रख देंगे। जो भी रुमाल हम लेंगे वो वाइट कलर का ही लेना है और एकदम पतला वाला ही लेना है। अब इसमें हम हमारा दही ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे करीबन 500 ग्राम जितना दही लिया है। दही हमें खट्टा नहीं लेना है। और इसी की अच्छी तरह से हम एक पोटली बना लेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा हम वजन रख देंगे ताकि हमारा जो दही का पानी है वो अच्छी तरह से निकल जाए। अगर आप गर्मी की सीज़न में बना रहे हैं तो आपको ये प्रोसेस सेम ही करनी है, लेकिन पाँच से छः घंटे के लिए आपको इसे बाहर नहीं रखना है, फ्रीज के अंदर रखना है। अगर आप बाहर रखेंगे तो आपका जो दही है वो खट्टा हो जाएगा। तो इस तरह हम इसे छोड़ देंगे। पाँच से छः घंटे के बाद हमारे दही के अंदर से सारा पानी अच्छी तरह से निकल गया है और हमारा दही एकदम अच्छे से तैयार हो चुका है shrikhand बनाने के लिए। तो इसे हम अब एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बर्तन में ट्रांसफ़र करने के बाद इसे अच्छी तरह से हम मैश कर लेंगे। एकदम सॉफ्ट हमारा दही बन चुका है। तो इसमें हम अब चीनी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन टेबलस्पून चीनी ली है, इससे ज़्यादा चीनी नहीं लेनी है, इनसे ही हमारा shrikhand अच्छा बन जाएगा। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना है तो आप ज़्यादा चीनी ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास पाउडर चीनी नहीं है तो आपको चीनी को पाउडर चीनी बना लेना है। अब इसमें हम क्रीम ऐड कर देंगे। तो क्रीम भी मैंने तीन टेबलस्पून लिया है। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आपको तीन टेबलस्पून दूध ऐड कर देना है ताकि हमारा shrikhand अच्छे से क्रीमी बन जाए और थोड़ा सा लिक्विड ही बन जाए। वेनिला एसेंस के दो से तीन ड्रॉप ऐड कर देंगे और उसके बाद हम बादाम और पिस्ता ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पे पिस्ता को क्रश करके भी लिया है, उसे भी हम ऐड कर देंगे करीबन दो चम्मच। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इस तरह से पिस्ता का हम पाउडर ऐड करेंगे तो उसकी बाइट भी आएगी खाने में और कलर भी बहुत अच्छा लगेगा इसका। अब अच्छे से मिक्स करके करीबन एक घंटे तक हम फ्रीज में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो एक घंटे के बाद हमारा जो shrikhand है वो एकदम ठंडा हो चुका है और खाने के लिए तैयार है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत जल्दी से बन जाती है और कम इंग्रेडिएंट्स से बन जाती है। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना।